Hello everyone, welcome back to my channel Rupali Rath vlogs और मैं हूँ रूपाली। आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज आप सबके लिए मैं लेके आई हूँ फाइव मिनट्स में जल्दी से बनने वाली चना चाट की रेसिपी, जो कि बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल है और अगर आपको तुरंत खाने को मन करे तो आप झटपट ऐसे बना के खा सकते हैं। वो तो हम देखेंगे फ्रेंड्स। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो, वीडियो अच्छा लगे तो like like the video, comment below and subscribe to my channel. अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए और उसके बाद बेल आइकन को ऑल पे सेट करिए ताकि मेरी सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चना चाट बनाने के लिए देखिए यहाँ पे मैं मिक्स चना चाट बना रही हूँ। यहाँ पे मैं काला चना और सफ़ेद चना दोनों का साइज देखिए सेम है। छोटा छोटा जो सफ़ेद चना आता है ना, छोटा छोटा साइज का, वो लिया है मैंने। तो दोनों को ही मैंने पानी में भिगो के रख दिया था लगभग तीन से चार घंटा। तो ये मिक्स चना चाट है, काला चना चाट तो बनता है, ये सफ़ेद चने के साथ आ, मिक्स चना चाट बनाएंगे। तो सबसे पहले देखिए मैं उसको उबाल लेती हूँ और उसको कुकर में डाल दिया है, नमक डाल दिया है। दो सीटी हम लगा लेते हैं ताकि हमारा चना जो है उबल जाए अच्छी तरह से। और ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, बहुत ही डिलीशियस और झटपट बनने वाली और प्रोटीन से भरा पूरा, हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा रहता है। तो देखिए यहाँ पे चना हमारा बॉईल हो चुका है, मैंने पानी सब कुछ ड्रेन कर दिया है। देखिए अभी हमारे चने में पानी बिल्कुल भी नहीं है, ड्राई है एकदम। और ये काला और सफ़ेद दोनों ही मिक्स है, मिक्स बना रही हूँ। आप चाहे तो सिर्फ काला चना चाट भी बना सकते हैं, नहीं तो सफ़ेद। और चना चाट में आलू भी, उबला हुआ आलू भी डाला जाता है, लेकिन मैं आलू अवॉइड कर रही हूँ क्योंकि हम healthy chana chat बना रहे हैं इसीलिए। तो यहाँ पे लिया है मैंने देखिए धनिया पत्ता है, मसालों में देखिए थोड़ा सा धनिया पाउडर है, धनिया पाउडर है, ब्लैक पेपर पाउडर है, चाट मसाला और काला नमक है, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा नमक। और ये लिया है टमाटो, छोटा सा टमाटो लिया है, एक बड़े साइज प्याज को फाइन चॉप किया है और लेमन, दो लेमन लिया है। तो इससे ही झटपट हम बना के रेडी कर देंगे हमारा चना चाट, मिक्स चना चाट। देखिए एक बाउल ले लिया है, उसमें मैंने चने को, उबला हुआ चने को डाल दिया है। अभी हम इसमें डालेंगे फाइन चॉप ऑनियंस, जो प्याज को हमने फाइन चॉप करके रखा था उसको हम डाल लेंगे। देखिए डाल लिया है मैंने।
और उसके बाद हम डालेंगे इसमें टमाटो। छोटा सा टमाटो लिया है, आप चाहे तो बड़ा साइज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो छोटा सा जो टमाटो लिया था मैंने, उसको मैंने डाल दिया है। अभी सारे सूखे मसाले जो मैंने लिया था अभी मैं बोली, तो सारे सूखे मसाले हम डाल लेंगे। चाट मसाला डालना कंपलसरी है, इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। तो चाट मसाला बिल्कुल भी आप स्किप ना करें। तो देखिए अभी मैंने सारे सूखे मसाले डाल दिया है। अभी हम इसमें डालेंगे लेमन। मैंने एक लेमन लिया है, तो खट्टापन रहता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो नींबू को हम स्क्वीज कर लेंगे और नींबू का रस जो है वो डालेंगे। नींबू का रस के बिना और चाट तो अधूरा ही रहता है, तो नींबू तो कंपलसरी है। नींबू, चाट मसाला ये सब डालेंगे तो चाट का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। तो देखिए मैंने डाल दिया है दो, एक बड़े नींबू को यूज़ कर रही हूँ। आपको खट्टापन ज़्यादा नहीं पसंद तो छोटा नींबू भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसको सब मिला लेंगे। देखिए सब सामान मैंने डाल दिया है। अभी इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे चने में, ताकि हमारे जो सूखे मसाले हैं वो चने में अच्छी तरह से अब्जॉर्ब हो जाए सब कुछ। देखिए, और बस इतने ही काम है, ज़्यादा कुछ नहीं है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी और जल्दी बनने वाला। पाँच मिनट में हमारा बन के तैयार हो जाता है और हम इसका स्वाद भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो जल्दी जाइए और इंस्टा पे फॉलो करिए। इंस्टा का आईडी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो अगर आप मुझसे कुछ बात करना चाहते हैं तो हम इंस्टा पे बात कर सकते हैं। तो देखिए हमारा Healthy Mix Chana Chat बिल्कुल बन के तैयार है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करिएगा। एंड में हम डाल लेते हैं धनिया पत्ता, जिससे स्वाद और भी ज़्यादा अच्छा लगता है और देखने में भी काफ़ी सुंदर लगता है। यहाँ पे मैं बॉयल आलू का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैं healthy chana chat बना रही हूँ और आलू तो हमारी सेहत के लिए अच्छा भी नहीं रहता। तो सबसे अच्छा है आलू को हम स्किप करेंगे, प्रोटीन से भरा पूरा चना चाट का एंजॉय करेंगे। तो देखिए हमारा चना चाट एकदम बिल्कुल बन के तैयार है, मिक्स चना चाट है, बिल्कुल ट्राई करिएगा और कैसा लगा मुझे बताइएगा। फैमिली फ्रेंड के साथ वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और देखिए हमारे, हमने सर्व कर लिया है, हमारा healthy chana chat बिल्कुल बन के तैयार है। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह से अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। मैं फिर मिलती हूँ आपसे एक अच्छे सी न्यू वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, bye bye.